हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका EXAM Study With Sangeeta में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मई Current Affairs 2022 से मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को। दोस्तों आज हम बात करेंगे साप्ताहिक Current Affairs की मई महीने की। 1 से 7 मई 2020 के बीच में जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन सभी को हम सुपर फास्ट रिवीजन के जरिए वन लाइनर फॉर्मेट में आज कवर करेंगे और जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट डिटेल भी मैं आपको यहाँ आज कवर कराऊंगा। ये वीडियो आपके आने वाली सभी प्रकार की प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, तो वीडियो को एंड तक पूरा जरूर देखिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देश के पहले इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो याद रखिएगा देश के पहले इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन बिहार के पूर्णिया में किया गया। इससे संबंधित सभी इंपॉर्टेंट तथ्य देख लेते हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार के पूर्णिया जिले में भारत के पहले इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन किया। इस प्लांट की स्थापना Eastern India biofuels private limited ने 105 करोड़ रुपए की लागत से की है। पूर्णिया शहर से करीब 12 किलोमीटर दूर गणेशपुर परोरा में स्थित यह प्लांट 15 एकड़ जमीन में फैला हुआ है। कौन अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क पर लाइव होने वाला पहला सार्वजनिक बैंक बन गया है? तो ये बना है Union Bank. Union Bank of India account aggregator ecosystem पर लाइव होने वाला पहला सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक बन गया है। यह फ्रेमवर्क अथवा ढांचा विनियमित संस्थाओं के बीच वास्तविक समय के आधार पर वित्तीय जानकारी साझा करने की सुविधा प्रदान करता है। A B P M J A Y के तहत 100% घरों को कवर करने वाला पहला जिला कौन बना है? सही आंसर है केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर का सांबा जिला। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में जम्मू संभाग का सांबा जिला आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत 100% घरों को कवर करने वाला भारत का पहला जिला बन गया है। जिले के सभी बीडीओ कार्यालयों में 11 अप्रैल से 21 अप्रैल तक राज्य स्वास्थ्य एजेंसी द्वारा आयोजित एक विशेष पंजीकरण अभियान के समापन के बाद जिले ने यह उपलब्धि हासिल की है। यूपी का कौन सा शहर वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम लगाने वाला पहला शहर बन गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये बना है आपका आगरा।
उत्तर प्रदेश का आगरा वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम वाला देश का पहला शहर बन गया है। इन वैक्यूम का उपयोग सार्वजनिक स्थानों पर किया जाएगा। आगरा स्मार्ट सिटी के अधिकारियों ने मीडिया को बताया कि नगर निगम ने ताजमहल के पास 240 घरों को वैक्यूम आधारित सीवर से जोड़ा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2022 में भारत 150वें स्थान पर रहा है। इस रिपोर्ट को रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने बीसवां विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक को जारी किया है। और याद रखिएगा, पहले स्थान पर है नॉर्वे, दूसरे पर डेनमार्क, तीसरे पर स्वीडन, चौथे पर एस्टोनिया है और पांचवें पर फिनलैंड है। और और ये सूची 180 देशों के बीच जारी की गई, जबकि उत्तर कोरिया सबसे नीचे है। किसने 2022 विश्व स्नूकर चैंपियनशिप को जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। 2022 का विश्व स्नूकर चैंपियनशिप रोनी ओ सुलिवन ने जीता है। विश्व अस्थमा दिवस, विश्व अस्थमा दिवस 2022 का थीम क्या है? तो विश्व अस्थमा दिवस 2022 का थीम है अस्थमा देखभाल में अंतराल को खत्म करना, closing gaps in asthma care. प्रत्येक वर्ष मई के पहले मंगलवार को दुनिया भर में अस्थमा के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इसे मनाया जाता है और इस वर्ष इसे तीन मई को बनाया गया। भारत का पहला अमृत सरोवर कहाँ बनकर तैयार हो गया है? तो भारत का पहला अमृत सरोवर यूपी के रामपुर में बना है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार के प्रयासों से रामपुर की ग्राम पंचायत पटवई में भारत का पहला अमृत सरोवर बनकर तैयार है। आज़ादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में अमृत सरोवर पहल को शुरू किया गया, जिसके अंतर्गत पिचहत्तर जल निकायों को विकसित और पुनर्जीवित जीवित किया जाएगा। राजस्थान का मियाँवाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो राजस्थान के मियाँवाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर हॉल्ट कर दिया गया है। ठीक है, राजस्थान के बाड़मेर जिले के बालोतरा इलाके में मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर हॉल्ट कर दिया गया है। कौन भारत का पहला घरेलू हाइड्रोजन ईंधन वाला इलेक्ट्रिक पोत बन जाए बनेगा बनाएगा सॉरी तो ये बनाएगा Cochin shipyard. Cochin shipyard limited ने हाइड्रोजन ईंधन पर आधारित पहला स्वदेशी इलेक्ट्रिक पोत विकास और निर्माण करेगा, जिसके हरित शिपिंग की दिशा में देश के प्रयासों को गति मिलेगी। हर गांव में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला कौन बना है? तो हर गांव में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला बन गया है जामताड़ा। झारखंड का जामताड़ा देश का एकमात्र जिला बन गया है जहां सभी ग्राम पंचायतों में सामुदायिक पुस्तकालय है। लगभग आठ लाख की आबादी वाले इस जिले में छह ब्लॉक के तहत 118 ग्राम पंचायतें हैं और प्रत्येक पंचायत में एक सुसज्जित पुस्तकालय है जो सुबह नौ बजे से पाँच बजे तक छात्रों के लिए खुला रहता है।
विश्व हाथ स्वच्छता दिवस 2022 का थीम क्या है? तो विश्व हाथ स्वच्छता दिवस 2022 का थीम है स्वास्थ्य देखभाल, गुणवत्ता और सुरक्षा, जलवायु या संस्कृति। हर साल 5 मई को समूचे देश में विश्व हाथ स्वच्छता दिवस यानी कि वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे को मनाया जाता है। कौन भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वैधशाला बनाएगा? सही आंसर है उड़ीसा। एसटी और एससी विकास विभाग ने क्षेत्रीय चिकित्सा अनुसंधान केंद्र भुवनेश्वर के साथ एक आदिवासी स्वास्थ्य वैधशाला की स्थापना के लिए बुधवार को समझौते पर एक हस्ताक्षर किए हैं। किसे केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के चेयरपर्सन का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है? राइट आंसर है संगीता सिंह। 1986 बैच की भारतीय राजस्व सेवा की अधिकारी संगीता सेन को केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के चेयरपर्सन का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन का उपयोग करने वाली पहली एयरलाइन कौन बनी है? राइट आंसर है इंडिगो। स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम गगन का उपयोग करने वाली अपने विमानों को उतारने वाली एशिया की पहली एयरलाइन बन गई है इंडिगो। भारत संयुक्त राज्य अमेरिका और जापान के बाद अपनी एस बी ए एस प्रणाली बनाने वाला दुनिया का तीसरा देश बन गया है। किसे भारत के नए विदेश सचिव के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो विनय मोहन क्वात्रा ने भारत के नए विदेश सचिव के रूप में पदभार ग्रहण किया है। 1988 बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी रहे रह चुके हैं विनय मोहन और वे सेवानिवृत्त हुए हर्षवर्धन श्रृंगला की जगह लेंगे। पुस्तक not just a night watchman my innings in the BCCI को किसने लिखा है? तो इस बुक के राइटर हैं विनोद राय। कौन है विनोद राय? तो पूर्व भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं ग्यारहवें, ठीक है, Vinod Rai. Migration tracking system app विकसित करने वाला पहला राज्य कौन बना? तो माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप विकसित करने वाला पहला राज्य बन गया है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र भारत का पहला राज्य बन गया है जिसने व्यक्तिगत विशिष्ट पहचान संख्या के माध्यम से प्रवासी श्रमिकों की आवाजाही को ट्रैक करने के लिए वेबसाइट आधारित माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम एप्लीकेशन को विकसित किया है। किसे पेरू सरकार द्वारा सर्वोच्च राजनयिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सही आंसर है अद्रेस अद्रेसिर बी के दुवाशा। मुंबई में पेरू के पूर्व मानद कौशल अर्देसिर बी के दुवाशा को पेरू के विदेश मंत्रालय द्वारा पेरू जोस ग्रेगोरियो पाज सोल्डन की राजनयिक सेवा में ऑर्डर ऑफ मेरिट से मेरिट प्रदान किया गया है। किसे थल सेना का नया सह सेना प्रमुख नियुक्त किया गया? तो लेफ्टिनेंट जनरल बग्गावली सोमशेखर राजू को थल सेना का नया सह सेना सह सेना प्रमुख नियुक्त किया गया है। वे 1 मई 2022 को पदभार ग्रहण करेंगे। वह सैनिक स्कूल बीजापुर और राष्ट्रीय रक्षा अकादमी के पूर्व छात्र थे और 15 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को जाट रेजिमेंट में कमीशन हुए थे।
पीवी सिंधु ने, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीवी सिंधु ने एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? राइट आंसर है कांस्य पदक। पाँच जुलाई को अमेजॉन के नए सीईओ कौन बनेंगे? सही आंसर है एंडी जेसी। अमेजन अमेजॉन कंपनी ने शेयरधारक बैठक में घोषणा की कि एंडी जेसी आधिकारिक तौर पर पाँच जुलाई को अमेजॉन के सीईओ बन जाएंगे। अमेजॉन डॉट इंक की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई पाँच जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को और इसका मुख्यालय सिएटल वॉशिंगटन संयुक्त राज्य अमेरिका में है। कौन जियो सावन के सीईओ बने हैं? आंसर है सहस मल्होत्रा। जियो सावन ने अमेजॉन म्यूजिक के पूर्व निदेशक और मनोरंजन उद्योग के विशेषज्ञ सहस मल्होत्रा को अपना नया सीईओ नामित किया है। विश्व प्रेस दिवस 2022 का थीम क्या है? तो विश्व प्रेस दिवस 2022 का थीम है डिजिटल घेराबंदी के तहत पत्रकारिता। प्रत्येक तीन मई को विश्व स्तर पर विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मितान योजना की शुरुआत की है? तो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने मितान मुख्यमंत्री मितान योजना की शुरुआत की है। देखिए, मितान का मतलब होता है मित्र या फिर दोस्त, ठीक है। इस योजना के तहत छत्तीसगढ़ के निवासी अपने घर पर लगभग सौ सार्वजनिक सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं। कौन सी राज्य सरकार ने नीरज चोपड़ा के गृह नगर में स्टेडियम बनाने की घोषणा की है? राइट आंसर है हरियाणा सरकार ने। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने घोषणा की कि ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा के पैतृक गांव पानीपत में एक स्टेडियम बनाया जाएगा। पिछले साल नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक ट्रैक एंड फील्ड में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने थे। किसने मणिपुर सुपर फिफ्टी के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? आंसर है भारतीय सेना के रेड शील्ड डिवीजन ने। यह समझौता मणिपुर के बिष्णुपुर जिले में हुआ। मणिपुर सुपर फिफ्टी परियोजना, सॉरी दोस्तों, मणिपुर सुपर फिफ्टी परियोजना का जुलाई 2022 के पहले सप्ताह तक 50 छात्रों के के पहले बैच के लिए पूरी तरह कार्यात्मक होने की उम्मीद है। किसने महाराष्ट्र जीन बैंक परियोजना की मंजूरी दी है? किसने महाराष्ट्र जीन बैंक परियोजना को मंजूरी दी है? आंसर है महाराष्ट्र कैबिनेट। यह भारत में इस तरह की पहली परियोजना है। इसका उद्देश्य राज्य के भीतर जेनेटिक संसाधनों का संरक्षण प्रदान करना, जिसके अंतर्गत समुद्री जीवों की विविधता, स्थानीय फसलों के बीज के प्रकार और पशु विविधता शामिल है। किस देश के landscape garden Sitio Burle Marx को यूनेस्को की विश्व धरोहर में दर्जा मिला है? सही आंसर है ब्राजील। ये ब्राजील के शहर रियो द जेनेरो में है। उद्यान में 3500 से अधिक पौधों की प्रजाति है जो मूलतः रियो की प्रजातियां हैं। इसे वनस्पति और परिदृश्य प्रयोग के लिए एक प्रयोगशाला माना जाता है। किस हिम तेंदुआ संरक्षणवादी ने प्रतिष्ठित वीटल गोल्ड अवार्ड जीता है? आंसर है चारू दत्त मिश्रा ने। यह अवार्ड उन्हें एशिया के उच्च पर्वतीय पारिस्थितिक तंत्र में बड़ी बिल्ली प्रजातियों यानी कि तेंदुओं के संरक्षण और पुनर्प्राप्ति में स्वदेशी समुदाय को शामिल करने में उनके योगदान के लिए प्राप्त हुआ है।
किसने यूके का Commonwealth point of light award जीता है? आंसर है किशोर कुमार दास। बांग्लादेश के शैक्षिक चैरिटी बिदानंदो के संस्थापक किशोर कुमार दास को यूनाइटेड किंगडम के Commonwealth points of light award के लिए चुना गया है। किस राज्य की ई प्रस्तावना प्रणाली ने प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार को जीता? राइट आंसर है मेघालय। मेघालय के योजना विभाग के महत्वपूर्ण प्रयास ई प्रस्ताव प्रणाली को सूचना समाज फोरम पर विश्व शिखर सम्मेलन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। कौन सी भारतीय अभिनेत्री पिचहत्तरवें कान फिल्म फेस्टिवल की जूरी सदस्य बनी है? सही आंसर है अभिनेत्री दीपिका पादुकोण। किसे फ्रांस के राष्ट्रपति के रूप में पुनः चुना गया है? तो इमैनुएल मैक्रो को फ्रांस के राष्ट्रपति के रूप में दोबारा से चुना गया है। किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया? तो तरुण कपूर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। कपूर हिमाचल प्रदेश कैडर के उन्नीस सौ सतासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं। किसने पैंतीसवां स्पेनिश लीग खिताब जीता है? तो रियल मैड्रिड ने पैंतीसवां स्पेनिश लीग खिताब जीता है। रियल मैड्रिड ने अपने रिजर्व दस्ते के साथ एस्पेनयोल को चार जीरो से हराकर रिकॉर्ड पैंतीसवीं बार इस खिताब को जीता है। अगला क्वेश्चन है, किसने अपना सातवां संतोष ट्रॉफी खिताब जीता? राइट आंसर है केरल। केरल के मलप्पुरम के मंजेरी स्टेडियम में संपन्न हुई पचहत्तरवीं संतोष ट्रॉफी 2022 जीतने के लिए केरल ने पेनल्टी शूटआउट में पश्चिम बंगाल को हराकर ये खिताब जीता है। किसने बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पुरस्कार जीता है? राइट आंसर है अटल सुरंग। सीमा सड़क संगठन के इंजीनियरिंग मार्वल अटल टनल को नई दिल्ली में Indian Building Congress best infrastructure project का पुरस्कार मिला है। यह हिमाचल प्रदेश के रोहतांग में निर्मित है। पुस्तक अमित शाह अनी बजापची बच्चल को किसने लिखा है? तो इस बुक को लिखा है डॉक्टर अर्नी अनिवार्न गांगुली और शिवानंद द्विवेदी ने। किसे future Generali Generali India insurance के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया? सही आंसर है Bruce D Brois. Future Generali India life insurance की स्थापना हुई सन 2000 में और इसका मुख्यालय मुंबई में है। एलएनटी ने हरित हाइड्रोजन प्रौद्योगिकी विकास करने के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया है? राइट आंसर है आईआईटी बॉम्बे। पुस्तक Chinese spies spies from chairman Mao to Xi Jinping को किसने लिखा है? तो इस पुस्तक को लिखा है फ्रांसीसी पत्रकार रोजर फालीगोट ने। भारत ने कितने भारत ने कितने से अधिक राष्ट्रीय ध्वजों को एक समय पर लहराने का गिनीज रिकॉर्ड बनाया है? सही आंसर सही आंसर है अठहत्तर हजार, सेवेंटी एट थाउजेंड।
किस योजना के तहत महाराष्ट्र सरकार ने जेल में बंद कैदियों को पचास हजार रुपये तक का पर्सनल लोन देने का फैसला किया है? सही आंसर है जीवला योजना। कारागार विभाग और महाराष्ट्र राज्य सहकारी बैंक द्वारा लागू की गई इस योजना को पुणे के यरवदा सेंट्रल जेल में शुरू किया गया है। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को बढ़ावा देने के लिए एसबीआई कार्ड किसके साथ समझौता किया है? सही आंसर है टीसीएस के साथ। किसके साथ? टीसीएस के साथ। किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे जे डी रिम्बाई का निधन हुआ है? तो देखिए मेघालय के ये पूर्व मुख्यमंत्री थे जिनका नाम है जे डी रिम्बाई और इनका निधन हो गया। किसे दूसरी बार राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? सही आंसर है विजय सांपला। विजय सांपला को दूसरी बार अनु, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस 2022 का थीम क्या है? तो सही आंसर है a call for global peace and unity. प्रत्येक वर्ष 30 अप्रैल को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस मनाया जाता है। यह दिन जैज को बढ़ावा देने और इसके महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। जैज क्या है? तो जैज संगीत का रूप अफ्रीकी अमेरिकियों द्वारा विकसित किया गया था। किसे शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में नामित किया गया है? तो उनका नाम है अंशुल स्वामी। क्या नाम है? अंशुल स्वामी। रेल मंत्रालय ने रेलवे दूरसंचार को अपग्रेड करने के लिए किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? राइट आंसर है सी डॉट। किसके साथ? सी डॉट के साथ रेल मंत्रालय ने रेलवे दूरसंचार को अपग्रेड अपग्रेड करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। आज का वीडियो यहीं एंड होता है। उम्मीद करता हूं आपको सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, समझ आए होंगे। जल्द मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ।